Good morning to all of you. स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री, जो कि Bihar si के लिए चलाया जा रहा है। Eduteria के वॉल्यूम वन बुक से Bihar ESI वाले बुक से चलाया जा रहा है। एक और दो ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो वहां से जाके देख सकते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले को, अपने क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चंस बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से डेली एक करंट का क्वेश्चन पूछूंगा और अगले वीडियो में उस करंट के क्वेश्चन का मैं आंसर बता दूंगा। तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है कि राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो मिला है अभी रिसेंटली पाँच लोगों को मिला है, वो किन किन लोगों को मिला है ये आप मुझे कमेंट करके बताइए कि वो पाँच लोगों का नाम क्या है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number first. Question number first ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सहायक संधि की विशेषता नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा, देखिए देसी रियासतों को एक ब्रिटिश रेजिमेंट रखना होता था, ये बिल्कुल सही है। देसी रियासतों को आंतरिक शासन कंपनी के अधीन होगी, ये नहीं होगा। देसी रियासतों को विदेशी नीति कंपनी के अधीन होगी और कंपनी का सेना का खर्च रियासत उठाएगी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, देसी रियासत की आंतरिक शासन जो होगा वो कंपनी के अधीन होगी। यह कथन जो है वो क्या है, गलत है। अगर हम बात सहायक संधि की करते हैं तो सहायक संधि से याद रखिएगा कि लॉर्ड वेलेजली ने सहायक संधि की पद्धति शुरू की थी और भारत में सहायक संधि का जो प्रयोग है वो वेलेजली से भी पूर्व फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले के द्वारा किया गया था। एक चीज और याद रखिएगा सहायक संधि से कि जो इंदौर के होलकरों थे उन्होंने सहायक संधि जो था वो स्वीकार नहीं किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number second. Question number second कह रहा है अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में इलाहाबाद में विद्रोह को दबाने का श्रेय किस अंग्रेज अधिकारी को मिला था? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, colonel Neill को मिला था। ठीक है, और इलाहाबाद के विद्रोही नेता कौन थे? इलाहाबाद के विद्रोही नेता थे लियाकत अली। ठीक है, अगर हम बात कर्नल नील की करते हैं तो कर्नल नील ये था दमन करता था और लियाकत अली जो थे वो भारतीय नायक थे। अगर हम बात मेजर विलियम टेलर की करते हैं और विंसेंट आयर की करते हैं तो ये दोनों कहाँ थे? ये दोनों के द्वारा जो जगदीशपुर का विद्रोह था उसको दबाया गया था और जगदीशपुर में जो भारतीय नायक थे वो थे कुंवर सिंह। अगर हम बात कैंपबेल की करते हैं तो ये कानपुर का दमन करता था और कानपुर के जो भारतीय नायक थे वो थे नाना साहेब और तात्या टोपे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number third. Question number third कह रहा है निम्न में से किस समाचार पत्र पर वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के तहत कार्रवाई की गई थी? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Bharat Mihir पर कार्रवाई किया गया था। ठीक है, भारत मिहिर और एक और था सोम प्रकाश, यही दो प्रमुख अखबार थे जिन पर वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के तहत कार्रवाई कार्रवाई की गई थी। लेकिन जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट था वो लाया गया था अमृत बाजार पत्रिका के लिए और अमृत बाजार जो पत्रिका है वो शिशिर कुमार घोष के द्वारा संपादक उनके लेखक थे और इसी एक्ट के कारण वो बंगला से क्या हुआ था, अंग्रेजी में प्रकाशित होने लगा था अमृत बाजार पत्रिका। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट की अगर हम बात करते हैं तो इससे याद रखिएगा ये मार्च अठारह सौ अठहत्तर में लॉर्ड लिटन के द्वारा लगाया गया था और फिर अठारह सौ बेरासी में लॉर्ड रिपन, रिपन के द्वारा हटाया गया, मतलब लिटन लगाया था और रिपन हटाया था। एक चीज याद रखिएगा, एक अखबार का नाम है पाइनियर अखबार। पाइनियर अखबार जो था वो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का समर्थन किया था। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number four. Question number four कह रहा है इंडिपेंडेंस नामक समाचार पत्र किनके द्वारा प्रकाशित या संपादित किया गया था? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मोतीलाल नेहरू के द्वारा किया गया था। ठीक है, चितरंजन दास से याद रखिएगा इंडिया फॉर इंडियंस। ठीक है, इंडिया फॉर इंडियंस। और जवाहरलाल नेहरू से याद रखिएगा National Herald. Question number five कह रहा है बाल हत्या प्रथा किस प्रेसिडेंसी में अधिक थी? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, Bengal presidency में ये सबसे ज़्यादा ये बंगाल प्रेसिडेंसी और राजपूतों में ये जो प्रथा थी वो सर्वाधिक प्रचलित थी। ठीक है, और फिर सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में बंगाल नियम 21 और 1804 के नियम 3 के तहत इस प्रथा को रोकने के व्यापक प्रयास किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number six. Question number six कह रहा है रेशमी रुमाल षड्यंत्र किससे संबंधित है? तो जो रेशमी रुमाल षड्यंत्र है वो संबंधित है मौलवी उबैदुल्लाह सिंधी के साथ। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ये जो मौलवी उबैदुल्लाह सिंधी थे ये खुदाई सेना से संबंध रखते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seven. Question number seven कह रहा है निम्नलिखित व्यक्तियों में से चंपारण चंपारण सत्याग्रह में गांधी जी के सहयोगियों के साथ शामिल नहीं थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो श्री कृष्ण सिंह थे वो चंपारण में गांधी जी के साथ सम्मिलित नहीं थे। बाद बाकी राजेंद्र प्रसाद, महादेव देसाई, नरहरि पारिक, जेबी कृपलानी, ये सब सब चंपारण में गांधी जी के साथ खड़े थे। अगर हम बात चंपारण सत्याग्रह की करते हैं तो भारत में जो सत्याग्रह का भी सबसे पहला प्रयोग हुआ था ये वही ये 1917 के चंपारण सत्याग्रह में ही हुआ था। ठीक है, चंपारण विद्रोह इतना व्यापक हो गया था कि इसके कारण फिर अंग्रेजों को तीन कठिया प्रथा जो थी उसको समाप्त करना पड़ा था। और ये चंपारण जो गांधी जी गए थे वो बिहार के एक नेता थे जिनका नाम था राजकुमार शुक्ल, और इन्हीं के बुलाने पर गांधी जी जो थे वो चंपारण आने के लिए बाध्य हुए और आए चंपारण। अगर हम बात राजकुमार शुक्ल की करते हैं तो इनकी मृत्यु जो थी वो चौवन वर्षों की आयु में हो गई थी। और एक अंग्रेज अधिकारी था एमन, वो इनके श्राद्ध काम के लिए तीन सौ रुपये भेजा था और कहा था कि चंपारण का यही एक अकेला मर्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number eight. Question number eight कह रहा है असहयोग आंदोलन के लिए प्रस्ताव किस कांग्रेस अधिवेशन में पारित किया गया था? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नागपुर अधिवेशन में इसको पारित किया गया था। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, नागपुर अधिवेशन में इसको पारित किया गया था। नागपुर अधिवेशन कब? 1920 के नागपुर अधिवेशन में इसको पारित किया गया था, लेकिन कोलकाता अधिवेशन में लाला लाजपत राय की अध्यक्षता में यह प्रस्ताव लाया गया था। ठीक है, अगर हम बात असहयोग आंदोलन की करते हैं तो रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन के उत्तर में गांधी जी ने इसे 1 अगस्त 1920 ईस्वी को प्रारंभ किया था। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में सही नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो देखिए, यह एक बंद तंत्र होता है, यही गलत है, क्योंकि जो पारिस्थितिकी तंत्र होता है वो एक खुला तंत्र होता है, ना कि बंद तंत्र होता है। इसकी अपनी उत्पादकता होती है, बिल्कुल सही है। यह प्राकृतिक संसाधन तंत्र होता है, सही है। और यह एक कार्यशील इकाई होती है, यह भी सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह एक बंद तंत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number ten. Question number ten कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध जैविक हॉटस्पॉट है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पश्चिमी घाट जो है वो क्या है, प्रसिद्ध जैविक हॉटस्पॉट है। अगर हम बात हॉटस्पॉट की करते हैं तो हॉटस्पॉट कहाँ किसको जाता है, जैविक हॉटस्पॉट से तात्पर्य है जीवों की विविधता पूर्ण क्षेत्र से है। ठीक है, भारत में पश्चिमी घाट एवं पूर्वी हिमालय जो है वो जैव विविधता हॉटस्पॉट उष्ण स्थल के रूप में प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number eleven. Question number eleven कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान एवं राज्य सुमेलित नहीं है। तो देखिए अगर हम बात करते हैं बांदीपुर की, बांदीपुर तो ये तमिलनाडु में नहीं है, ये कहाँ है, कर्नाटक में है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, अच्छा कौन कह रहा है कौन सा सही सुमेलित है, तो ये तो गलत सुमेलित है। दम्फा है आसाम, ये भी गलत है क्योंकि दम्फा जो है वो मिजोरम में है। अगर हम बात बांधवगढ़ की करते हैं तो बांधवगढ़ छत्तीसगढ़ में नहीं है, ये मध्य प्रदेश में है। और बुक्सा की बात करते हैं तो ये पश्चिम बंगाल में है, ये सही है। यानी हमारा जो क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D. Next question है हमारा question number twelve. Question number twelve कह रहा है किस चक्र के संचालन में सौर विकिरण की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जल चक्र में होता है। जल चक्र की अगर बात करते हैं तो जल चक्र का संपूर्ण चरण में सौर विकिरण की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। जैसे कि एज फॉर एग्जाम्पल आप बोल सकते हैं बर्फ के द्रवीकरण, जल का बाष्पीकरण, ये सारा चीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirteen. Question number thirteen कह रहा है गौतम बुद्ध ने संघ में भिक्षुणी या स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति कहाँ दी थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वैशाली में दिया था उन्होंने। ठीक है, और उनके किसके कहने पर, उसने अपने शिष्य आनंद के कहने पर स्त्रियों को संघ में प्रवेश की अनुमति दी थी और उनकी जो पहली भिक्षुणी थी वो प्रजापति गौतमी बनी थी। अगर हम बात वैशाली की करते हैं तो वैशाली से याद रखिएगा यहाँ द्वितीय बौद्ध संगति हुआ था तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में कालाशोक के शासनकाल में और साबाकामी की अध्यक्षता में। अगर हम बात श्रावस्ती की करते हैं तो श्रावस्ती से याद रखिएगा यहीं बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश जो दिए थे वो यही दिए थे, ये कौशल देश की राजधानी थी। अगर हम बात राजगृह की करते हैं तो राजगृह से याद रखिएगा यहाँ प्रथम बौद्ध संगति हुआ था चार सौ तिरासी ईस्वी ईसा पूर्व में, अजातशत्रु का शासनकाल था और महाकश्यप की अध्यक्षता में संपन्न हुआ था। अगर हम बात पावापुरी की करते हैं तो पावापुरी से याद रखिएगा यहाँ बहत्तर वर्ष की आयु में महावीर की मृत्यु हो गई थी चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number fourteen. Question number fourteen कह रहा है त्रिवेणी नहर को पानी किस नदी से मिलता है। तो त्रिवेणी जो नहर है इसको पानी जो मिलता है वो गंडक नदी से मिलता है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, त्रिवेणी जो नहर है वो बिहार के उत्तर पश्चिम सीमा पर पश्चिम चंपारण से निकलती है। अगर हम बात गंडक नदी की करते हैं तो गंडक नदी का उद्गम स्थान जो है वो तिब्बत नेपाल सीमा पर धौलागिरी पर्वत श्रेणियों से है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है भारत के किस क्षेत्र में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है। तापांतर का मतलब होता है टेम्परेचर डिफरेंस। तो जहां सबसे ज़्यादा हायर और लोअर टेम्परेचर रहेगा वहीं दैनिक तापांतर भी ज़्यादा होगा। तो ये जनरली जो होता है वो मरुस्थलीय क्षेत्र में होता है, क्योंकि मरुस्थलीय क्षेत्र में जो दिन का तापमान होता है वो काफ़ी उच्च होता है और रात का तापमान जो होता है वो काफ़ी निम्न हो जाता है, और इसी के कारण जो वहाँ का टेम्परेचर डिफरेंस है यानी जो दैनिक तापांतर है वो सर्वाधिक हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मरुस्थलीय क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है बिहार में महिला साक्षरता दर 2011 की जनगणना के अनुसार क्या है। तो बिहार में जो महिला साक्षरता दर है वो है इक्यावन दशमलव पाँच परसेंट। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और क्या है, जो बिहार की साक्षरता दर है वो सभी राज्यों में सबसे कम है, और सबसे अधिक की अगर बात करते हैं तो सबसे अधिक साक्षरता वाला राज्य है केरल। अगर हम बात पूरे भारत की करते हैं तो पूरे भारत में जो साक्षरता दर है वो है तिहत्तर परसेंट, पुरुषों का है एटी पॉइंट नाइन परसेंट और महिलाओं का है sixty four point six percent. Clear है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सही नहीं है। तो पहला है भारत का जनसंख्या घनत्व तीन सौ बेरासी वर्ग किलोमीटर है, ये सही है। भारत की कुल साक्षरता दर तिहत्तर परसेंट है, ये भी सही है। भारत का दशकीय वृद्धि दर 2011 में 17.7 परसेंट था, ये भी सही है। भारत का लिंगानुपात 943 नहीं है, क्योंकि भारत का जो लिंगानुपात है वो 943 है पर 1000 पुरुष। ठीक है, अगर हम बात लिंगानुपात की करते हैं तो सर्वाधिक लिंगानुपात जो है वो केरल में है, दस सौ चौरासी महिलाएं हैं एक हज़ार पुरुष पर। अगर हम बात न्यूनतम करते हैं तो सबसे कम है हरियाणा में, 879 महिलाएं हैं 1000 पुरुष पर। और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जो जिला है वो है माहे पुडुचेरी का, और जो न्यूनतम लिंगानुपात वाला जो जिला है वो है दमन, दमन एंड दीव का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि 3 जनवरी को उपसौर की घटना होती है। तो उपसौर देखिए, उपसौर क्या होता है, जब पृथ्वी, पृथ्वी और सूर्य के बीच न्यूनतम दूरी होती है तब होता है, उसको हम लोग बोलते हैं उपसौर। और अपसौर किसको कहते हैं, सूर्य और पृथ्वी के बीच जब अधिकतम दूरी होती है तो उसको कहते हैं हम लोग अपसौर। 3 जनवरी को होता है उपसौर और 4 जुलाई को होता है अपसौर। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इस दिन पृथ्वी सूर्य की दूरी सबसे न्यूनतम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है तारे का रंग किसे प्रदर्शित करता है। तो तारा का जो रंग होता है वो तापमान को प्रदर्शित करता है, तो यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो ताप को प्रदर्शित करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कौन सी भूकंप तरंगें सबसे अधिक विनाशकारी होती है। तो देखिए जो भूकंप जो तरंगे होती हैं वो जनरली तीन प्रकार की होती है, एक होता है पी तरंग, एस तरंग और एल तरंग। तो जिसमें जो एल तरंग जो होता है वो सबसे ज़्यादा विनाशकारी होता है। ठीक है, एल तरंगों को हम लोग सरफेस वेव या लॉन्ग वेव भी कहा जाता है, और जो एल तरंग होता है वो धरातल पर सबसे अंत में पहुंचती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एल तरंग। अगर हम बात पी तरंग की करते हैं तो पी तरंग का जो औसत वेग होता है वो 7.8 किलोमीटर पर सेकंड होता है। अगर एस तरंग की बात करते हैं तो इसका जो औसत वेग होता है वो 4 किलोमीटर पर सेकंड होता है, और एल तरंग का जो औसत वेग होता है वो 1.5 से लेकर 3 किलोमीटर पर सेकंड होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty one. Question number twenty one कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है। तो रेड क्लिफ रेखा की अगर बात करते हैं तो ये किसके किसके बीच है, भारत और पाकिस्तान के बीच है, ये सही सुमेलित नहीं है। डुरंड रेखा की अगर बात करते हैं तो डुरंड रेखा अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच है, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच है। अगर हम बात करते हैं मैगिनॉट रेखा की तो ये फ्रांस और जर्मनी के बीच है और ये सही है। और हिंडबर्ग रेखा की अगर बात करते हैं तो ये जर्मनी और पोलैंड के बीच है, तो ये भी गलत है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मैगिनॉट रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty two. Question number twenty two कह रहा है किसी पेड़ की आयु ज्ञात की जा सकती है। तो पेड़ की आयु किससे ज्ञात किया जा सकता है, उसके तने के वलय की संख्या से। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three. Question number twenty three कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला सबसे लंबी है। तो एंडीज पर्वत श्रृंखला जो है वो सबसे लंबी है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही आंसर है। एंडीज जो है वो दक्षिण अमेरिका का एक पर्वत श्रृंखला है जो विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। इसकी लंबाई बहत्तर सौ किलोमीटर है। ठीक है, और विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला कौन है, तो हिमालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty four. Question number twenty four देखिए मैथ्स का क्वेश्चन है, कह रहा है वो बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें एक सौ चौंतीस, एक सौ उनसठ, एक सौ चौरासी से भाग देने पर प्रत्येक दशा में नौ शेष बचे। तो इसको करना कुछ नहीं है, एक सौ चौंतीस में से माइनस कर दीजिए नाइन, एक सौ उनसठ में से नाइन माइनस कर दीजिए, एक सौ चौरासी में से नाइन माइनस कर दीजिए और जो तीनों आएगा उसका एच सी एफ निकाल दीजिए यानी मसा निकाल दीजिए, तो आपका आंसर आ जाएगा और आंसर आएगा ट्वेंटी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty five. Question number twenty five कह रहा है दो व्यक्तियों का आय का अनुपात पाँच अनुपात तीन है जबकि उनके व्यय का अनुपात नौ अनुपात पाँच है। यदि वो क्रमशः तेरह सौ और नौ सौ रुपये बचाते हैं तो प्रत्येक की आय ज्ञात कीजिए। देखिए मान लीजिए कि उनकी जो आय है वो फाइव एक्स और थ्री एक्स है और उनका जो खर्च है वो मान लीजिए नाइन बाई और फाइव बाई है। ठीक है, तो फाइव एक्स में से अगर आप नाइन बाई घटाइएगा तो आ जाएगा कितना, तेरह सौ रुपये आना चाहिए, और थ्री एक्स में से अगर फाइव बाई घटाइएगा तो नौ सौ रुपये आना चाहिए। ये दो इक्वेशन बन जाएगा, यहाँ से आप एक्स और वाई की वैल्यू बड़े आराम से निकाल सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चार हज़ार और चौबीस सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty six. Question number twenty six कह रहा है एक समलंब की समांतर भुजाएं दो अनुपात तीन के अनुपात में है और उसकी न्यूनतम दूरी बारह सेंटीमीटर है। यदि उस समलंब का क्षेत्रफल चार सौ अस्सी वर्ग सेंटीमीटर हो तो समांतर भुजाओं में ज़्यादा लंबी भुजाओं की लंबाई कितनी होगी। देखिए अगर हम समलंब के क्षेत्रफल की बात करते हैं तो होता क्या है, एक बटा दो इंटू में समांतर भुजाओं का योग और उनके बीच की लंबवत दूरी। तो अगर हम मान लेते हैं कि समलंब की जो समांतर भुजाएं हैं वो क्रमशः टू एक्स और थ्री एक्स है और दिया हुआ है एरिया कितना फोर एट्टी, तो फोर एट्टी के बराबर हम ऐसा लिख सकते हैं ना one by two, two x plus three x और एक हाइट दिया हुआ है ट्वेल्व, तो इसको सॉल्व करके आप एक्स की वैल्यू यहाँ से बड़े आराम से निकाल सकते हैं और जो बड़ा वाला होगा वो थ्री एक्स होगा, तो जो थ्री एक्स की वैल्यू आएगी वो आ जाएगी फोर्टी एट सेंटीमीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 27। Question number 27 देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है एक चुनाव में 20% मत अवैध घोषित हो गए हैं। इस चुनाव में करीम और रावत दो उम्मीदवार थे। रावत वैध मतों का 40% मत प्राप्त किया और 1600 मतों से पराजित हो गया। तो ज्ञात कीजिए कि कितने मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग किया है। देखिए मान लीजिए कि अगर 100 टोटल मत है तो उसमें जो 80% है वो क्या है, वैलिड है, और 20% क्या है, इनवैलिड है। ठीक है, इस 80% में से क्या होता है, 60% जो है वो करीम को मिलता है और 40% जो है वो रावत को मिलता है। तो हार जीत में अंतर कितना होता है, 60 माइनस फोर्टी यानी 20% का अंतर होता है। ठीक है, तो कुल मत का 80% और उसका 20% कितना है, 1600 है। तो यहाँ से कुल मत निकालिएगा तो आपको क्या करना होगा, 80 अपॉन में 100 इंटू में 20 अपॉन में 100 इंटू में कुल मत इज इक्वल टू 1600। तो यहाँ से कुल मत की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगा 10,000, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 28। Question number 28 कह रहा है कि अप्रैल माह में किस देश ने अपने पहले सैन्य उपग्रह नूर का सफल परीक्षण किया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये ईरान के द्वारा किया गया है। ठीक है, ईरान की अगर बात करते हैं तो ईरान की कैपिटल है तेहरान और ईरान का जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो है पर्शियन और ईरान के प्रेसिडेंट का नाम है हसन रूहानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 29। Question number 29 कह रहा है हाल ही में किस व्यक्ति को PETA hero to animals award से सम्मानित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नवीन पटनायक, जो कि कौन है, उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं। और ये एक्चुअली जो कोविड नाइन्टीन के कारण लॉकडाउन हुआ था उस समय पशुओं को खाना खिलाने के लिए ये राहत कोष से चौवन लाख रुपए आवंटित किए थे और इसी के कारण इन्हें पेटा ने यह सम्मान दिया है। अगर हम बात पेटा की करते हैं तो पेटा का फुल फॉर्म होता है people for the ethical treatment of animals, जिसकी स्थापना 1980 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर है यूनाइटेड स्टेट्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty. Question number thirty कह रहा है हाल ही में किन दो देशों के मध्य संप्रीति 2020 2020 सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया है। तो संप्रीति जो होता है वो भारत और बांग्लादेश के बीच होता है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, भारत और नेपाल के बीच करते हैं तो भारत और नेपाल से याद रखिएगा सूर्य किरण, भारत और मालदीव के बीच होता है यूक्बेरियन और भारत और श्रीलंका से याद रखिएगा मित्र शक्ति। क्वेश्चन नंबर 31 कह रहा है 22 अप्रैल 2020 को मनाए गए पृथ्वी दिवस का थीम क्या है। तो 22 अप्रैल को जो पृथ्वी दिवस मनाया गया था उसका जो थीम है वो है क्लाइमेट एक्शन। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और पहली बार पृथ्वी दिवस मनाया कब गया था? पहली बार पृथ्वी दिवस 1970 में मनाया गया था। ठीक है, अगर हम बात 22 अप्रैल को मनाया जाता है, अगर हम और अप्रैल में और कुछ इंपॉर्टेंट डेज की अगर बात करते हैं तो 7 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व स्वास्थ्य दिवस, 14 अप्रैल को मनाया जाता है अंबेडकर जयंती, 18 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व विरासत दिवस, 25 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व मलेरिया दिवस, 26 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व बौद्धिक संपदा दिवस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है 26 मार्च को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जी ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन किस देश के द्वारा कराया गया? तो जी ट्वेंटी का जो सम्मेलन था वो ऑनलाइन हुआ था, मतलब वर्चुअल हुआ था, और उसका जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से और उसका जो आयोजन है वो करवाया गया था सऊदी अरब के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। अगर हम बात जी ट्वेंटी की करते हैं तो जी ट्वेंटी का जो फॉर्मेशन हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ निन्यानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है मार्च 2020 में कौन सा देश डार्क स्काई के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाला विश्व का पहला देश बन गया है? तो विश्व का जो पहला देश डार्क स्काई के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाला बना है वो बना है नीयू, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात नीयू की करते हैं तो इसकी कैपिटल है अल्फोई और इसकी करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है किस प्रौद्योगिकी संस्थान में भारत का पहला वैश्विक हाइपरलूप पॉड स्पर्धा का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है आईआईटी मद्रास में। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty five. Thirty five कह रहा है विश्व आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? तो आर्थिक सूचकांक में है भारत का एक सौ बीस, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो सही होगा। ठीक है, और ये प्रथम स्थान किसका है? सिंगापुर का। और इसका जारीकर्ता कौन है, ये किसके द्वारा जारी किया गया है? हेरिटेज फाउंडेशन और द वॉल स्ट्रीट जर्नल के द्वारा ये विश्व आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक जारी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty six. Question number thirty six कह रहा है एटीएम से निकासी पर ओटीपी सुविधा देने वाला भारत का पहला बैंक कौन बना है? तो एटीएम की निकासी पर ओटीपी की सुविधा देने वाला जो भारत का पहला बैंक है वो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर है। अगर हम बात पीएनबी की करते हैं तो पीएनबी से याद रखिएगा कि पीएनबी का हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और इसका गठन हुआ था अठारह सौ चौरानवे में। आईसीआईसी की बात करते हैं तो आईसीआईसी बैंक का हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे में। एचडीएफसी बैंक का भी है मुंबई में और इसका गठन भी हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे में। अगर हम बात एसबीआई की करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में, इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ पचपन में और तत्कालीन में इनके अध्यक्ष का नाम है रजनीश कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है सर्च एंड रिसर्च एक्सरसाइज भारतीय तट रक्षक अभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया था मार्च 2020 में गोवा में। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात गोवा की करते हैं तो गोवा की कैपिटल है पणजी और गोवा के तत्कालीन मुख्यमंत्री का नाम है प्रमोद सावंत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty eight. Question number thirty eight कह रहा है किस राज्य सरकार ने देश भर में लॉकडाउन के दौरान आवश्यक सेवाओं की डिलीवरी में लगे प्रत्येक व्यक्ति को ई पास जारी करने के लिए एक मोबाइल ऐप प्राज्ञम शुरू किया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, झारखंड के द्वारा ये शुरू किया गया है। ठीक है, झारखंड की अगर बात करते हैं तो झारखंड के कैपिटल है रांची, इसका फाउंडेशन हुआ था 15 नवंबर 2000 को और अभी तत्कालीन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty nine. Question number thirty nine कह रहा है केंद्र सरकार के अनुसार जम्मू कश्मीर में कितने सालों से रहने वाले नागरिक डोमिसाइल के हकदार होंगे? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पंद्रह साल से ज़्यादा रहने वाले व्यक्ति जो होंगे वो क्या होंगे, नागरिक के हकदार हो जाएंगे। और साथ ही साथ वैसे बच्चे जो सात वर्ष तक जम्मू कश्मीर के किसी स्कूल में पढ़ाई किए हैं या वहाँ से दसवीं या बारहवीं की परीक्षाएं पास किए हैं वो भी डोमिसाइल के हकदार होंगे। अगर हम बात जम्मू कश्मीर के करते हैं तो अभी जम्मू कश्मीर के जो एलजी हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, उनका नाम है मनोज सिन्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number forty. Question number forty कह रहा है दुनिया में एलपीजी उपभोक्ता के मामले में भारत का स्थान क्या है? देखिए ये जनरली जो है उपभोक्ता के मामले में भारत का स्थान हो जाएगा दूसरा, लेकिन ये अभी कुछ दिन पहले चौथा भी था। तो ये रैंकिंग जो है वो चेंज होते रहता है, तो आपको एग्जाम के टाइम में ये रैंकिंग ध्यान रखना होगा कि उस टाइम रैंकिंग क्या है, ठीक है। अगर एलपीजी की बात करते हैं तो एलपीजी का फुल फॉर्म है liquefied petroleum gas. Question number forty one कह रहा है पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार 2019 किसे प्रदान किया गया है? तो पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वो प्राप्त किया गया है अक्युतम अच्युतम की, जो कि क्या है, एक मलयालम के कवि हैं। अगर हम इससे पहले 2018 की यानी चौवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार की बात करते हैं तब वो मिला है अमिताभ घोष को। लीलाधर जगूड़ी से याद रखिएगा, इनको 2018 का व्यास सम्मान मिला था, और के शिवा रेड्डी से याद रखिएगा, इनको 2018 का सरस्वती सम्मान मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 42। Question number 42 कह रहा है आईएमएफ के अनुसार 2020 तक दुनिया की सबसे तेजी से विकसित करने वाला देश कौन बन जाएगा? तो आईएमए के आईएमएफ के अनुसार जो दुनिया का सबसे तेजी से विकसित करने वाला देश बनेगा वो बनेगा गुआना, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। गुआना की अगर बात करते हैं तो गुआना की राजधानी है जॉर्ज टाउन। आईएमएफ की अगर बात करते हैं तो आईएमएफ का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसका फॉर्मेशन हुआ था 1945 में। अभी तत्कालीन इसके मेंबर कंट्री हैं 189। इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन में और तत्कालीन इसके मैनेजिंग डायरेक्टर का नाम है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 43। Question number 43 कह रहा है हिमाचल प्रदेश में स्थित रोहतांग सुरंग का नाम निम्न में से किन के नाम पर रखा गया है? तो ये रखा गया है अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पे। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 44। Question number 44 कह रहा है छियासठवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है अमिताभ बच्चन को। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। इससे पहले किया गया था विनोद खन्ना को, ठीक है। विनोद खन्ना को मरणोपरांत मिला था, यानी पैंसठवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जो है वो विनोद खन्ना को मिला था। सर्वप्रथम अगर दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की बात करते हैं तो सर्वप्रथम मिला था 1969 में किसको? देविका रानी को।
दादा साहेब जो फाल्के पुरस्कार है ये सिनेमा के क्षेत्र में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार भी है। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है दिसंबर 2019 में किस राज्य ने महिलाओं के विरुद्ध होने वाले अपराध के लिए कड़ी सजा हेतु दिशा बिल की मंजूरी दी है? तो ये किया है आंध्र प्रदेश के सरकार ने। तो क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात आंध्र प्रदेश की करते हैं तो यहाँ के सीएम का नाम है जगमोहन रेड्डी और यहाँ के गवर्नर का नाम है विश्वभूषण हरिचंदन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है अर्ली इंडियंस पुस्तक के लेखक कौन है? अर्ली इंडियंस पुस्तक के लेखक हैं टोनी जेसोफ। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है बिहार के किस जिले में प्रवासी पक्षियों के लिए पहला बर्ड रिंगिंग स्टेशन स्थापित किया गया है? तो ये किया गया है बिहार के जमुई में। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। एक जमुई के जमुई में है नाकी नकटी पक्षी बिहार, वहीं ये किया गया है। बिहार के मुख्यमंत्री का नाम है नीतीश कुमार और बिहार के राज्यपाल हैं फागू चौहान। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि किस अधिनियम द्वारा केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया गया है? तो ये किया गया है भारत शासन अधिनियम 1919 के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। ठीक है, अगर हम बात 1909 के अधिनियम की बात करते हैं तो 1909 के अधिनियम को मार्लो मिंटो सुधार कहा जाता है और इसके तहत पहली बार मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक प्रतिनिधित्व का उपबंध किया गया था और इसी अधिनियम के द्वारा भारतीयों को भारत सचिव एवं गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद में नियुक्त किया गया था। अगर हम बात भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस की करते हैं तो इसको बोला जाता है मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड सुधार और केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका की स्थापना की गई थी इसके तहत और इसी अधिनियम के द्वारा भारत में एक लोक सेवा आयोग का भी गठन का प्रावधान किया गया था और प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली का प्रवर्तन किया गया था। भारत शासन अधिनियम 1935 की अगर बात करते हैं तो केंद्र में द्वैत शासन की व्यवस्था की गई थी, प्रांत में प्रांतों में द्वैत शासन व्यवस्था का अंत किया गया था, भारत परिषद का अंत किया गया था, बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया था। ये सारा काम हुआ था भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है निम्नलिखित में से किस योजना के आधार पर संविधान सभा का गठन हुआ था? तो जो संविधान सभा का गठन हुआ है वो हुआ है कैबिनेट मिशन योजना के तहत। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। और कब? 1946 में। ठीक है, अगर हम बात संविधान सभा की करते हैं तो संविधान सभा से याद रखिएगा कि संविधान सभा के सदस्यों की जो कुल संख्या थी वो स्टार्टिंग में 389 निश्चित किया गया था, जिनमें दो सौ बिरानवे थे ब्रिटिश प्रांत के प्रतिनिधि, चार जो थे वो चीफ कमिश्नर क्षेत्रों के प्रतिनिधि एवं तिरानवे देसी रियासतों के प्रतिनिधि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर forty, question number fifty. Question number fifty कह रहा है अंतरिम सरकार के गठन की घोषणा कब की गई थी? तो अंतरिम सरकार की घोषणा की गठन, गठन की घोषणा की गई थी 24 अगस्त 1946 को जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है संसदीय सरकार की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं हैं? तो सामूहिक उत्तरदायित्व हाँ है, दोहरी सदस्यता ये भी है, गोपनीयता ये भी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो जब राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हो तो संसद को संबंधित राज्य के लिए राज्य सूची पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त हो जाती है, बिल्कुल सही है। राष्ट्रपति शासन के उपरांत भी संसद द्वारा बनाया गया कानून प्रभावी रहता है, ये भी बिल्कुल सही है। तो दोनों सही है। देखिए राष्ट्रपति शासन के उपरांत भी संसद द्वारा बनाया गया कानून जो है वो प्रभावी रहता है, लेकिन ये ऐसे कानून को फिर राज्य विधानमंडल द्वारा निष्कासित या फिर परिवर्तित या फिर पुनः लागू किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों। राष्ट्रपति शासन से याद रखिएगा अनुच्छेद 356। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है अनुच्छेद चौवन संबंधित है। तो अनुच्छेद चौवन किससे संबंधित है? राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। राष्ट्रपति की अगर हम बात करते हैं तो राष्ट्रपति से कुछ और इंपॉर्टेंट अनुच्छेद याद रखिएगा, जैसे राष्ट्रपति का जो पद है वो अनुच्छेद बावन में है, राष्ट्रपति के जो शक्ति कार्य है वो अनुच्छेद तिरपन में है, राष्ट्रपति का जो महाभियोग है वो अनुच्छेद इकसठ में है, राष्ट्रपति के जो क्षमादान की शक्ति है वो अनुच्छेद बहत्तर में है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है किसी राज्य के मंत्री व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं। यहाँ पूछ रहा है राज्य के मंत्री व्यक्तिगत रूप से, तो जो राज्य के मंत्री होंगे वो व्यक्तिगत रूप से उस राज्य के राज्यपाल के प्रति उत्तरदायी होता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। लेकिन अगर सामूहिक रूप से पूछे तो सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है निम्न कथनों में से कौन सा कथन गलत है। तो राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों व अध्यक्ष की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है, बिल्कुल सही है। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों और अध्यक्ष की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है, लेकिन याद रखिएगा उसको हटाने की शक्ति उसके पास नहीं है, उसको हटा सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति सकता है। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है कि राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य के कार्यकाल के बाद उन्हें पुनर्नियुक्त नहीं किया जा सकता है, यह भी बिल्कुल सही है, इनकी पुनर्नियुक्ति नहीं होती है। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों के वेतन भत्ता राज्य संचित निधि से दिया जाता है, जबकि पेंशन भारत के संचित निधि से दिया जाता है, ये गलत है। उनका पेंशन भी जो होगा, जितने तरह के उनके खर्च होंगे, मतलब सैलरी होगा, उनका पेंशन होगा, सब कुछ दिया जाएगा राज्य के संचित निधि से। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है कि वित्त आयोग के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। वित्त आयोग में एक अध्यक्ष पद व दो सदस्य होते हैं, ये गलत है। आ, आ, क्यों? क्योंकि वित्त आयोग में अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य होते हैं, दो नहीं चार अन्य सदस्य होते हैं। दूसरा है इनका कार्यकाल राष्ट्रपति के आदेश के तहत तय होता है, ये बिल्कुल सही है। और तीसरा इनकी पुनर्नियुक्ति नहीं हो सकती है, ये भी गलत है क्योंकि इनकी पुनर्नियुक्ति हो सकती है। अगर हम बात वित्त आयोग की करते हैं तो वित्त आयोग का वर्णन है अनुच्छेद 280 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है कि किस संविधान संशोधन द्वारा यह निर्धारित किया गया है कि अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 द्वारा प्रदत्त मूल अधिकारों को राष्ट्रीय आपातकाल में निलंबित नहीं किया जा सकता है। तो ये किया गया है चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगर हम बात चौवालीसवां संविधान संशोधन की करते हैं तो इससे इंपॉर्टेंट कुछ और चीज़ें भी याद रखिएगा, जैसे इसे संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटाकर कानूनी अधिकार की श्रेणी में रख दिया गया। दूसरा, राष्ट्रीय आपात में आंतरिक अशांति के स्थान पर सशस्त्र, सशस्त्र विद्रोह जोड़ा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है निम्न में से आरबीआई की मौद्रिक नीति में मात्रात्मक उपकरण कौन से हैं? आरबीआई की दो उपकरण होते हैं, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव। तो ये पूछ रहा है मात्रात्मक उपकरण, तो वैधानिक तरलता अनुपात भी होता है, नकद आरक्षित अनुपात भी होता है, खुले बाजार की क्रियाएं भी होती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 1, 2 और 3। आरबीआई की अगर मौद्रिक नीति के मात्रात्मक उपकरण की बात करते हैं तो वो होता है bank rate, repo rate, reverse repo rate, नकद आरक्षित अनुपात, वैधानिक तरलता, तरलता अनुपात एवं खुले बाजार की क्रियाएं, ये सब क्या है, मात्रात्मक उपकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना का जो प्रमुख उद्देश्य है वो है खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ावा देना, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगर हम बात प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना की करते हैं तो ये पहले जब था 2016 में ये जब योजना आया था तो सिर्फ और सिर्फ संपदा नाम से ये योजना आया था, ठीक है। इसके तहत 32 प्रोजेक्ट थे और फिर 2017 में इसको रीनेम कर दिया गया और इसका नया नाम बदल के रख दिया गया प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी समिति एफ आर बी एम अधिनियम से संबंधित है? एफ आर बी एम का मतलब होता है physical responsibility and budget management, जो कि 2003 एक्ट, एक्ट 2003 की ये बात कर रहा है, तो उससे संबंधित है एन के सिंह। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। एन के सिंह पंद्रहवें वित्त आयोग के भी अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी मिनिमम सपोर्ट प्राइस के बारे में भारत सरकार को सिफारिश करता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, जिसको हम लोग बोलते हैं C A C P, commission for agriculture costs and price, जिसकी स्थापना हुई थी 1965 में और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। अगर और ऑप्शंस की बात करते हैं तो नीति आयोग से याद रखिएगा इसको लाया गया था 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग की जगह पे। नीति का फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India. अगर हम बात नाबार्ड की करते हैं तो नाबार्ड का फुल फॉर्म होता है national bank for agriculture and rural development. इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बेरासी में और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और अभी तत्कालीन इसके जो चेयरमैन हैं वो हैं गोविंद राजू चिंटाला। अगर हम बात भारतीय कृषि एवं अनुसंधान परिषद की करते हैं तो ये कहाँ स्थित है? न्यू दिल्ली में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 62। Question number 62 कह रहा है नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो नीली क्रांति का जो संबंध है वो है मछली उत्पादन से, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है लंदन में कर्जन बाइली की हत्या का संबंध है। तो लंदन में जो करली कर्जन बाइली की जो हत्या है वो हुआ किया गया था मदन लाल ढींगरा के द्वारा 1909 में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A Madan Lal Dhingra. Next question है हमारा question number 64। Question number 64 कह रहा है सीता अध्यक्ष का संबंध है। सीता अध्यक्ष का जो संबंध है यह मौर्य काल में सीता अध्यक्ष कृषि भूमि का अध्यक्ष होता था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर कृषि भूमि का अध्यक्ष था तो भूमि कर विभाग होगा, तो यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, अगर हम बात मौर्यकाल की करते हैं तो मौर्यकाल से याद रखिएगा, मौर्यकाल में सरकार सरकारी भूमि को सीता भूमि भी कहा जाता था और मौर्यकाल में बिना वर्षा की अच्छी खेती होने वाली भूमि को अदेव मादक कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 65। Question number 65 कह रहा है कश्मीर के क्षेत्रीय इतिहास का सजीव वर्णन मिलता है। तो कश्मीर के क्षेत्रीय इतिहास का सजीव वर्णन मिलता है राजतरंगिणी में, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और ये किसके द्वारा रचित है? कल्हण के द्वारा रचित है। जो कल्हण था वो हर्ष का एक आश्रित कवि था। ठीक है, और कहाँ तक मिलता है? जब जयसिंह के शासन के साथ ही कल्हण की जो राजतरंगिणी का विवरण है वो भी समाप्त हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 66। Question number 66 कह रहा है सिजदा व पबौस प्रथाओं की शुरुआत निम्न में से किसके द्वारा किया गया था? तो सिजदा और पबौस प्रथाओं का जो शुरुआत है ये बलबन के द्वारा किया गया था, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। बलबन से एक चीज और याद रखिएगा, बलबन ने नौरोज उत्सव भी प्रारंभ करवाया था, बलबन ने लौह एवं रक्त की नीति का पालन भी किया था, अमीर खुसरो, अमीर हसन ये सब भी बलबन के दरबार में ही रहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 67। Question number 67 कह रहा है उतबी कौन था? तो उतबी एक प्रसिद्ध इतिहासकार था जो महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक इतिहासकार था। अल बुरूनी, फिरदौसी, उतबी, फरूखी ये सब कौन था? ये सब महमूद गजनवी के गजनी के दरबार में रहता था। ठीक है, महमूद गजनी से एक चीज़ याद रखिएगा, ये सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला भी पहला शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 68। Question number 68 कह रहा है इक्ता प्रथा को प्रारंभ किसने किया था? तो इक्ता प्रथा चलाया गया था इल्तुतमिश के द्वारा, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। इल्तुतमिश से और चीजें भी याद रखिएगा, इसने सबसे पहले शुद्ध अरबी के सिक्के भी जारी किए थे, इसने तुर्कार ने चिहलगानी नामक एक संगठन भी बनाया था और कुतुब मीनार के भी कार्य को पूरा करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 69। Question number 69 कह रहा है कि शेर शाह के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो पहला है कि शेर शाह ने बिलग्राम युद्ध विजय के बाद द्वितीय अफगान राज्य की स्थापना दिल्ली पे की थी, तो ये सही है। शेर शाह ने उपज का एक बटा तीन भाग कर के रूप में निर्धारित किया था, ये भी सही है। शेर शाह का मकबरा दिल्ली में है, ये गलत है, क्योंकि शेर शाह का जो मकबरा है वो सासाराम में है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। शेर शाह के द्वारा भूमि की पैमाइश हेतु सन की डंडी और सिकंदरी गज का भी प्रयोग किया गया था, ये भी बिल्कुल सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seventy. Question number seventy कह रहा है घोड़े को दागने की प्रथा किस शासक के द्वारा शुरू की गई थी? तो घोड़ा दागने की प्रथा, सैनिकों का हुलिया लिखने का प्रथा, अस्थायी सेना की रखने की प्रथा, सेना को नगद वेतन देने की प्रथा, ये सब सब काम किया था अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अलाउद्दीन खिलजी से और भी याद रखिएगा, अलाउद्दीन खिलजी ने अलाई दरवाजा बनवाया था, सीरी का किला बनवाया था, हजार खंबा महल, जमायत खाना मस्जिद का निर्माण, ये सब भी अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा ही करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seventy one. Question number seventy one कह रहा है किस प्रसिद्ध शासक के द्वारा अमुक्त अमुक्त माल्यद लिखे गया था? तो ये जनरली एक तेलुगु भाषा में लिखा गया था, किसके द्वारा? कृष्णदेव राय के द्वारा ये लिखे लिखा गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और इसमें राजा के सभी प्रकार के आदर्शों का वर्णन किया गया था। कृष्णदेव राय से याद रखिएगा कि इसके शासनकाल में ही पुर्तगाली यात्री जो था डोमिंगोस पायस वो विजयनगर आया था। इसी कृष्ण राय देव के दरबार में तेलुगु साहित्य के आठ सर्वश्रेष्ठ कवि रहते थे, जिनको क्या कहा जाता था? अष्ट दिग्गज कहा जाता था। और इसी के शासनकाल में तेलुगु साहित्य का जो था वो क्लासिक युग कहा जाता है। कृष्णदेव राव से एक और चीज याद रखिएगा, इसने आंध्र भोज, अभिनव भोज और आंध्र पितामह की उपाधि भी धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seventy two. Question number seventy two कह रहा है दिल्ली सल्तनत के सभी सुल्तानों में सर्वाधिक समय तक शासन निम्नलिखित में से किसने किया था? तो देखिए अगर हम बात बहलोल लोदी की करते हैं तो इसका शासनकाल था चौदह सौ इक्यावन से लेके one four eight nine, चौदह सौ एटी नाइन तक। अगर फिरोज शाह तुगलक की बात करते हैं तो फिरोज शाह तुगलक का था तेरह सौ इक्यावन से लेके तेरह सौ अट्ठासी। अलाउद्दीन खिलजी की बात करते हैं तो इसका था बारह सौ छियानवे से लेके तेरह सौ सोलह। और अगर मोहम्मद बिन तुगलक की बात करते हैं तो मोहम्मद बिन तुगलक का था तेरह सौ पच्चीस से लेके तेरह सौ इक्यावन तक। तो सबसे ज़्यादा किसका है? बहलोल लोदी का है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। बहलोल लोदी से और भी कुछ चीज़ें याद रखिएगा, जैसे बहलोल लोदी जो था वो लोदी वंश का संस्थापक था और दिल्ली पर प्रथम अफगान राज की स्थापना करने का श्रेय भी बहलोल लोदी को ही जाता है। और सर बहलोल लोदी जो था वो सरदारों के खड़ा होने पर खुद भी खड़ा हो जाता था, मतलब जब तक सरदार खड़ा रहते थे बहलोल लोदी भी खड़ा रहता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seventy three. Question number seventy three कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ केंद्रक में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो केंद्रक में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है प्रोटीन, लगभग सत्तर परसेंट भाग जो होता है वो प्रोटीन होता है। उसके बाद फिर दस परसेंट भाग जो होगा वो उसमें डीएनए होता है और बचे हुए में आरएनए और, और सारे सबस्टांस होते थे होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 74। Question number 74 कह रहा है प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशिक अभिक्रियाएं क्लोरोप्लास्ट में कहाँ संपन्न होती है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ग्रेना में संपन्न होती है। प्रकाश संश्लेषण की अगर हम बात करते हैं तो इसकी प्रकाशिक अभिक्रिया जो होती है वो क्लोरोप्लास्ट के ग्रेना में होती है, और जबकि अप्रकाशिक अभिक्रिया जो होती है वो स्टोमा में संपन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 75। Question number 75 कह रहा है हेलोफाइट्स होता है। तो हेलोफाइट्स एक ऐसे पौधा जो लवणों वाली मिट्टी में उगते हैं उसको हम लोग हेलोफाइट्स कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 76। Question number 76 कह रहा है निम्न में से कौन सा रुधिर वर्ग के रुधिर प्लाज्मा में कोई एंटीबॉडी नहीं होता है? तो ए बी में कोई एंटीबॉडी नहीं होता है और ओ में कोई एंटीजन नहीं होता है। तो यहाँ एंटीबन, एंटीबॉडी पूछा है तो हमारा जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C A B. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है निम्न में से कौन सा टेस्ट एड्स के लिए किया जाता है? तो पीसीआर भी एड्स के लिए किया जाता है, रीपा भी किया जाता है, करपास भी किया जाता है, एलिसा भी किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। एड्स से याद रखिएगा, एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम और एक दिवस को वर्ल्ड एड्स दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 78। Question number 78 कह रहा है निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है। अगर हम बात कैल्सीफेरोल की करते हैं तो ये विटामिन डी का केमिकल नेम है और ये अस्थि रुग्णता ये सही सुमेलित है। नियासिन की अगर बात करते हैं तो नियासिन जो है वो विटामिन बी थ्री का केमिकल नेम है और पेलाग्रा ये भी सुमेलित है। कोबालामिन की बात करते हैं तो कोबालामिन जो है वो रक्ताल्पता ये भी सही सुमेलित है। और अगर हम बात राइबोफ्लोविन की करते हैं तो राइबोफ्लोविन जो है वो किसका, विटामिन बी ट्वेल्व का केमिकल नेम है और ये जो है ये गलत है क्योंकि विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होठों और मुंहों का फटना होता है और ये जो बेरी बेरी है ये विटामिन बी वन थायमीन की कमी से होता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 79। Question number 79 कह रहा है ट्रिपल वैक्सीन डीपीटी में कौन सा एक नहीं होता है। देखिए डीपीटी का फुल फॉर्म समझ जाइएगा तो कोई दिक्कत नहीं होगा। डी से होता है डिप्थीरिया, पी से होता है पेटिसस, प्यूटिसस और टी से होता है टेटनस। तो डिप्थीरिया होगा, प्यूटिसस होगा, टेटनस होगा या पीलिया नहीं होगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B. Next question है हमारा question number 80। Question number 80 कह रहा है अल्फा कण इस, अल्फा कण इसका द्रव्यमान हीलियम के एक अणु के बराबर होता है, इसका आवेश बराबर होता है। तो इसका आवेश जो होगा वो दो प्रोटॉन के बराबर होगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, इसमें दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 81। Question number 81 कह रहा है टेन टू द पावर नाइन के लिए एक प्रत्यय प्रयुक्त होता है। तो टेन टू द पावर नाइन के लिए क्या होता है, गीगा होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, और टेन टू द पावर अगर माइनस नाइन रहेगा तब तब नैनो हो जाएगा, और टेन टू द पावर अगर माइनस सिक्स रहेगा तो माइक्रो हो जाएगा, और टेन टू द पावर अगर ट्वेल्व रहेगा तब टेरा हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है कि न्यूटन के किस गतिकी नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, द्वितीय गतिकी के नियम से होता है। ठीक है, अगर हम बात प्रथम नियम से करते हैं, प्रथम गतिकी के नियम से, तो प्रथम नियम से हमें बल की परिभाषा मिलती है और प्रथम नियम को गैलीलियो का नियम या फिर जड़त्व का नियम भी कहते हैं। अगर द्वितीय गतिकी नियम की बात करते हैं तो ये होता है एफ बराबर एम ए, जिससे बल का व्यंजक प्राप्त होता है। और तृतीय की बात करते हैं तो हाँ सॉरी द्वितीय की बात करते हैं और तृतीय की अगर बात करते हैं तो हो जाएगा, तृतीय कहता है प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। तो यहाँ बल के व्यंजक पूछा है तो बल का व्यंजक जो प्राप्त होता है वो द्वितीय गति नियम से होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 83। क्वेश्चन नंबर 83 कह रहा है सिलिकॉन, जर्मेनियम, कार्बन आदि पदार्थों का प्रतिरोधकता ताप बढ़ाने पर क्या होगा। ये देखिए सिलिकॉन, जर्मेनियम, कार्बन ये सब क्या है, ये सब सेमीकंडक्टर है और ये से, मतलब अर्धचालक है, तो इनको गर्म करने पर इनकी जो चालक है वो बढ़ेगी। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 84। क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने किया था। तो विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव का खोज किया था माइकल फैराडे ने। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, अगर हम बात कूलम की करते हैं तो ये कूलम्स लॉ, इनसे याद रखिएगा। और ऑस्टर्ड की बात करते हैं जिनका पूरा नाम है हैंस क्रिश्चियन ऑस्टर्ड, इन्होंने विद्युत धारा से चुंबकीय क्षेत्र के व्युत्पन्न करने का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 85। क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है निम्न में से किस तत्व का सर्वाधिक समस्थानिक होता है। तो सर्वाधिक जो समस्थानिक होगा वो होगा पोलोनियम का। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 86। क्वेश्चन नंबर 86 कह रहा है हाइड्रोजन को जलाने पर क्या बनेगा। तो हाइड्रोजन को जब हवा की उपस्थिति में जलाया जाएगा तो वो पानी बनेगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 87 कह रहा है ग्रेफीन होता है। ग्रेफीन क्या होता है? ग्रेफीन जो होता है वो कार्बन का एक नैनो प्रतिरूप होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 88 कह रहा है विश्व रक्तदान दिवस का मनाया जाता है। तो विश्व रक्तदान दिवस मनाया जाता है, हाँ 88 कह रहा है विश्व रक्तदान दिवस, तो विश्व रक्तदान दिवस मनाया जाता है 14 जून को। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, जून से रिलेटेड कुछ और भी चीज़ें याद रखिएगा, जैसे 1 जून को मनाया जाता है विश्व दुग्ध दिवस, 5 जून को मनाया जाता है पर्यावरण दिवस, 7 जून को मनाया जाता है विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, 21 जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, 29 जून को मनाया जाता है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। अगर हम बातें और ऑप्शंस की करते हैं तो 12 जून से याद रखिएगा, 12 जून को मनाया जाता है विश्व बाल श्रम निषेध दिवस और 7 मई को मनाया जाता है विश्व अस्थमा दिवस। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो देखिए प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान जो है वो किससे मैच करेगा? ये तो गांधीनगर से ही मैच कर जाएगा। राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान कहाँ है? ये है पणजी में, तो ये इससे मैच करेगा। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी संस्थान की अगर बात करते हैं तो ये मैसूर में है, ये इसके साथ मैच करेगा। और भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान दिल्ली में है, तो ये इसके साथ मैच करेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 90। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है फ्री स्टाइल और एवं डॉल्फिन किक का संबंध किस खेल से है? तो ये इसका संबंध है तैराकी से, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 91। क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है अंचिता शरथ कमल का संबंध किस खेल से है? तो ये एक तमिलनाडु के प्लेयर हैं और इनका संबंध जो है वो भारतीय टेबल टेनिस से है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है और ये इनको पद्मश्री अवार्ड भी मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 92। क्वेश्चन नंबर 92 कह रहा है महानामा के उपनाम से किसे जाना जाता है? तो महानामा के उपनाम से जाना जाता है मदन मोहन मालवीय को, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, जयप्रकाश नारायण को जाना जाता है लोकनायक के नाम से, कर्पूरी ठाकुर को जाना जाता है जननायक के नाम से, अटल बिहारी वाजपेयी से याद रखिएगा इनके जन्म दिवस पर यानी 25 दिसंबर को गुड गवर्नेंस डे मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 93। क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है एकमात्र भारतीय जिनके जिन्हें रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है, तो ये किया गया है वेंकट रमन रामकृष्ण को। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और इनको कब मिला है? 2009 में केमिस्ट्री में नोबेल प्राइज मिला है। अगर हम बात सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, एस चंद्रशेखर की करते हैं तो इनको उन्नीस सौ तिरासी में भौतिकी के लिए मिला है। बी एस नायपाल क्यों करते हैं तो इनको 2001 में साहित्य के लिए मिला है और हरगोविंद खुराना को उन्नीस सौ अड़सठ में चिकित्सा के लिए मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 94। क्वेश्चन नंबर 94 कह रहा है किसे संविधान सभा का सचिव नियुक्त किया गया था? तो संविधान सभा का सचिव नियुक्त किया गया था एच बी आर अंगेर का। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। संविधान सभा से याद रखिएगा, संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। संविधान सभा में महिलाओं की कुल संख्या थी 15, अनुसूचित जातियों की कुल संख्या थी 33। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 95। क्वेश्चन नंबर 95 कह रहा है संविधान के किस अनुच्छेद में अखिल भारतीय सेवाओं का उपबंध किया गया है? तो अखिल भारतीय सेवाओं का उपबंध किया गया अनुच्छेद 312 में। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। अनुच्छेद 315 से याद रखिएगा संघ एवं राज्यों के लिए एक लोक सेवा आयोग का गठन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 96। क्वेश्चन नंबर 96 कह रहा है भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट लेफ्टिनेंट शिवांगी स्वरूप बनी है, वो किस राज्य की रहने वाली हैं? तो ये मूल रूप से बिहार के मुजफ्फरपुर जिले की रहने वाली हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और इनका जो प्रशिक्षण था वो कोची केरल में प्राप्त हुआ था। क्वेश्चन नंबर 97 कह रहा है यूएनसीटीएडी द्वारा जारी विश्व निवेश रिपोर्ट के अनुसार 2019 में भारत विश्व में एफडीआई प्राप्त कर्ताओं में किस स्थान पर है? तो भारत जो है वो एफडीआई प्राप्तकर्ताओं में नौवें स्थान पर है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और कुल भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश जो है वो इक्यावन बिलियन, इक्यावन बिलियन डॉलर रहा है। यूएनसीटीडीए की बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म होता है United Nation Conference on Trade and Development. ये इसकी गठन हुई थी उन्नीस सौ चौंसठ में और इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। क्वेश्चन नंबर 98 कह रहा है डिक्शनरी डॉट कॉम ने किस लिखित शब्द को 2019 का वर्ड ऑफ द ईयर चुना है? तो ये चुना है किसको? एग्जेंशियल को। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और अगर लेकिन ये क्वेश्चन में पूछे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा किसको चुना गया है, तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा चुना गया है क्लाइमेट इमरजेंसी को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 99, किस भाषा को दिसंबर 2019 में राज्यसभा में पहली बार बोला गया? तो ये बोला गया है आ, किसको? संथाली भाषा को। और किसके द्वारा? एक उड़ीसा के बीजेडी यानी बीजू जनता दल की एक सदस्य हैं जिनका नाम है सरोजनी हेम्ब्रम। इन्होंने 6 दिसंबर उन्नीस सौ दो हज़ार उन्नीस को शून्यकाल के दौरान लोक महत्व से जुड़ा एक मुद्दा जो था वो संथाली भाषा में उठाया था। आज का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 100। क्वेश्चन नंबर 100 कह रहा है किस राज्य में सबसे पहले पशु किसान क्रेडिट कार्ड जारी किए गए हैं? तो सबसे पहला जो पशु किसान क्रेडिट कार्ड है ये हरियाणा में जारी की, जारी किया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही आंसर है। हरियाणा के मुख्यमंत्री का नाम है मनोहर लाल खट्टर। तो ये था हमारा आज का सेट। आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये सेट पसंद आ रहा होगा। तो आप लोगों को ये सेट कैसा लगा एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ वीडियो के स्टार्टिंग में मैं आपसे एक करंट का क्वेश्चन पूछा हूँ कि इस बार राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से किन्हें किन्हें सम्मानित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आप आंसर आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.